यूपीCon को एकाउंट ओफिसर की भरती आई उसके नोचिफेकेशन के बारे में बताऊंगा, जियससे के में अब संयों के अधूनीकरशाल में की आने के बाद उसके बाद तरिंस Sun freezer के लिंगर दो स्थिंस की सिंपला पेज़ खुल के आ जाएगा इसके फुल नोटिफिकेशन के बारें बात करेंगी हम आज हम बता देख कि यूपी पीसेल एकाउंट ओफिसर एओ रेकुरिमेंट यहां पर देखिए जो भी रिलीज जो नोटिफिकेशन है रेकुरिमेंट पंद्रा एकाउंट ओफिसर एओ पोस्ट आल कंडिडेट फू इंटेस्टेट इन दिस सी ए लेवल रेकुरिमेंट और फूल फिल इलिजिबल कैन अप्लाई ऑनलाइन फॉर्म तुन तू हजार बाइश से लेकर दोहजार तेश सग या एड़वाटाइज इन इन फॉर्मेशन जो है रिलेटेड टू एज डिलेट लिमित सल्वेस इंसक्शन वाइज पोस्ट सेलेक्शन प्रोडूस पे स्के इसका मतलब यह है दोस्तों कि इसकी जो है पन बीज दिसंबर सिया फॉर्म आल लाइन होगा तैस दनवरी तक इसकी फॉर्म की लाज़ट है और इसकी जो स्केल है नोटिफिकेशन है लिमिट है वो सारे नीचे दिये गए हैं आपको इसकी बारे में पूरा बताते हैं उत् दो हज़ा और दार देटियल है इसकी बात करें तो आप और देट के बसुटार नहीं है नहीं होगा अब बात करें अब बात करें आपकास lord कार स्टन प्र Indigent एड्ट कर सनोप होगा अपकली अ OBC EWS की 1160 रुपए ST, ST के लिए 820 रुपए रखे गिया पेरिंग जाम, फिस्ट, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट बेंकिंग या इचलान के द्वारा आप पैमेंट कर सकते हैं आगे चलते हैं दोस्तों हम बता दें, UPPCL Account Officer जो एज लिमिट रखे गई है, एक इक 2022 से कल्कुलेट की जाएगी, उसकी एक एक इस साल कम से कम और अधिक सदिक 40 साल होनी चाहिए और एज डेटेड इस्ट्रेक्टर पर स्केल एकाउंट, UPPCL Accounted Officer AOE Recruitment Rule 2022 अब हम बताते हैं, UPPCL Account Officer की जो वेकेंसी डीडेल में पोस्ट बताते हैं आपको, Account Officer जो है, AO की जो भरती है, टोटल पंदरा है जोस्तों, और इसकी इलिजबेल्टी क्या है, CE Chartered Account एक जाम पास होना चाहिए, More Illigibility Detail Road Read Notification, अब हम बात करते हैं, इसकी वेकेंसी कैटेगेरी बात करें तो, UR की 7 पोस्ट है, EWS की 1 पोस्ट, OBC की 3 पोस्ट है, SC की 4 और टोटल 15 पोस्ट है दोस्तों, अब हम बात करेंगे, वही बेकती इसमें फार्म भर सकता है, जो किस तरीके से फार्म को फिलप करना है, इसके बारे में हम अभी कुछ समय बाद आपको बताने वाल हैं, ठीके दुख तो, ओके, थैंक्यू बाई